Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस candle wax reading में। हम देखेंगे कि आपकी पर्सन की आपकी तरफ क्या भावनाएं हैं, क्या FEELINGS हैं, क्या इमोशंस हैं। जानने की कोशिश करेंगे क्या उनके स्वभाव में चेंज आया है, क्या उनकी सोच बदल गई है, या फिर आपकी इस रिश्ते की तरफ देखने का नज़रिया चेंज हुआ है कि नहीं, देखने की कोशिश करेंगे। तो आपको पॉजिटिव रहना है, क्योंकि जब आप पॉजिटिव रहकर अपने पार्टनर को याद करते हैं तभी उनके एनर्जी के साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको कुछ ना कुछ गाइडेंस ज़रूर मिलेगा। तो ये सिंगल मैरिड देख सकते हैं, मेल हो या आपके पार्टनर फीमेल भी हो सकते हैं, दोनों के लिए रीडिंग है। तो प्लीज़ पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है। जनरल रीडिंग है, सो जो भी आपके सिचुएशन के साथ अभी मैच हो रहा है वही लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए। ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हर एक इंसान की ज़िंदगी और उन, उनकी जर्नी अलग-अलग तरीके से आगे बढ़ती है। तो हो सकता है कि आपको देर से ही सही लेकिन सब कुछ हासिल हो, किसी को जल्दी हासिल हो जाता है। तो दुआ तो आपको करनी ही होती है, भगवान से आपको मैनिफेस्ट करना ही होता है। जो भी आपको चाहिए, आपको मांगने के बगैर ऐसे ही नहीं मिलता है, तो आपको मांगना ज़रूर चाहिए और कोशिश करती रहनी चाहिए। अगर आप Personal readi लेना चाहते हैं तो मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है, साथ ही साथ सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए पॉजिटिविटी के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं। आपको अपने पार्टनर का नाम लेकर फ्लेम के ऊपर फोकस करना है। एंजल्स यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, आर्कएंजल माइकल मुझे प्लीज़ गाइड करें, डिवाइन एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। मुझे यहाँ पर आपके पार्टनर की एनर्जी ऐसी महसूस हो रही है जैसे कि इनको अभी ना बहुत पछतावा हो रहा है। ये ऐसा सोच रहे हैं ना कि जल्दबाजी में इन्होंने कदम लिया, आपसे दूर चले गए या फिर आपको इग्नोर किया। वो अगर उस वक्त आपका साथ नहीं छोड़ते या फिर उस वक्त आप जो भी कहना चाहते थे इन्होंने ऐसे नज़रअंदाज आपको किया जैसे कि उनको सुनना ही नहीं है, और आप चाहते थे कि एक बार सुने तो सही कि आप क्या कहना चाहते हैं। और इनका ऐसा गुस्सा था या फिर ये ऐसे एनर्जी में थे जहाँ पर ये सुनना भी नहीं चाहते थे। इन्होंने आपको कहा होगा कि चुप रहो, ख़त्म करो, ऐसा कुछ यहाँ पर मुझे फील होता है।
कि अगर आप सोचते हैं ना कि इंसान अगर आपकी ज़िंदगी में आए हैं तो ऐसे ही नहीं आए हैं, और आकर अगर आपको प्यार दिया तो क्यों दिया फिर? उसे अगर निभाना नहीं था या फिर आगे तक इस रिश्ते को लेकर नहीं जाना था तो क्यों गए? तो वही बात ना इस पर्सन को, आपके पार्टनर को यही सता रही है कि ऐसा मैंने क्यों किया आपके साथ, वो मतलब जैसे कि रिश्ता जोड़ा, आपको ढेर सारे सपने दिखाए, आपकी हाँ में हाँ मिलाते रहे वो पर्सन, और कहीं ना कहीं एक वक्त ऐसा है आपकी ज़िंदगी में जहाँ पर जब आपको सबसे ज़्यादा इस पर्सन की ज़रूरत थी, उस वक्त ये पर्सन आपके साथ नहीं थे। तो आपको कहीं ना कहीं ये बात जो है ना बहुत ज़्यादा आपका दिल तोड़ा है कि ये पर्सन जैसे कि आपको आपके साथ ऐसा ना करते। आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि ये पर्सन आपको नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन दे सकते हैं या फिर इस पर्सन के साथ आगे जाकर ये दिन आपकी ज़िंदगी में आएगा जहाँ पर आप अकेले रह जाएंगे और ये आपको पर्सन मुड़कर भी नहीं देखेंगे। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन को वही बात खाई जा रही है ना कि इन्होंने ऐसा फैसला मतलब क्यों लिया, काश कि वो आपकी FEELINGS को समझते और काश कि वो ना अपने आप को मतलब तकलीफ देने की कोशिश कर रही है पर्सन। अभी इनको रोना भी आता है, गुस्सा भी आता है, अपने ऊपर ही गुस्सा आता है, अपने ऊपर ही, या फिर जैसे हम अपनी गलती हो ना तो अपने आप को हम कसूरवार ठहराते हैं। तो उस टाइप की यहाँ पर मुझे उनकी FEELINGS दिखाई देती है कि मैं क्यों गई या क्यों गया इस सिचुएशन में या इस रिश्ते में, अगर मुझे निभाने की हिम्मत नहीं थी। वो यही सोच रहे हैं कि मेरे से ऐसे क्या हो सकता है। उस टाइम मुझे इतनी अच्छी FEELINGS थी, इतनी अच्छी वाइब्स फील रही थी, और अभी मुझ में ऐसा क्या बदलाव आया है कि मुझे FEELINGS नहीं है या फिर मुझे गुस्सा आ रहा है। ऐसा क्यों, मतलब क्या है मेरे ऊपर, किसने ऐसे कौन सी मैजिक की है कि एक झटके में मैं उस तरफ मतलब आपकी तरफ वो आकर्षित हुए और एक झटके झटके में उन्होंने आपसे दूर जाने की सोचा या फिर आपसे अलग होने के बारे में सोचा। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? क्योंकि आप किसी के करीब तभी जा सकते हैं जब उस व्यक्ति के लिए आपके दिल में FEELINGS हो। तो इस पर्सन के दिल में आपके लिए FEELINGS तो थी, लेकिन ये गए क्यों आपसे दूर, ये अभी तक ये पर्सन के नहीं समझ में आ रहा है। और जहां पर आप परेशान हैं वहीं पर ये भी मुझे परेशान दिखाई देते हैं। इनकी अभी एनर्जी ऐसी है ना जैसे कि लिटरली ये पर्सन सब कुछ छोड़कर आपके पास आना चाहते हैं, आपके साथ कुछ बात शेयर करना चाहते हैं, आपके साथ बात ही करना चाहते हैं, कुछ ना कुछ आपको बताना चाहते हैं। ये जो दिल में इन्होंने सब कुछ जमा करके रखा है ना, वो सब चीज़ें आपको बताना चाहते हैं कि इन्होंने आपके बारे में क्या फील किया, क्या फील करते हैं, आगे आगे के बारे में क्या सोचा था और क्यों ऐसा किया इनको, और आपसे दूर जाने के बाद क्या तकलीफ हुई। ये सब चीज़ें ये पर्सन आपको बताना चाहते हैं। यहाँ पर जो राशि मुझे स्ट्रांगली आज महसूस हो रही है वो है स्कॉर्पियो, वृश्चिक राशि यहाँ पर मुझे दिखाई देता है। और ये पर्सन जैसे है ना, एक तो जिद्दी टाइप के हो सकते हैं। स्कॉर्पियो यानी क्या है, बिच्छू, तो यहाँ पर बिच्छू टाइप का है, मतलब चुप तो रहते हैं लेकिन करीब जाओगे तो काट देते हैं बिच्छू, उस टाइप की फीलिंग। मतलब ये कैसे है ना कि इन्होंने आपको ऐसे डसा ना कि आप जैसे कि तड़प रहे हैं कि इतना बड़ा धोखा मुझे कैसे दे सकते हैं मेरे पार्टनर, इतनी दूरियाँ कैसे क्रिएट कर सकते हैं या इतना मुझे इग्नोर कैसे कर सकते हैं। प्यार तो था, मोहब्बत तो थी, कस्में वादे सब कुछ हो गया था, फिर क्या ऐसी बात हुई। और बात अगर हुई है, मेरे बारे में कुछ भी बुरा लगा है तो कम से कम बात तो करते, मतलब मिलते नहीं ठीक है, लेकिन कम से कम बात तो हो सकती है। या फिर ये पर्सन ना आपको ऑन ऑफ सिचुएशन देते हैं और इनके समझ में नहीं आता क्यों ऐसा होता है ना, क्योंकि ये पर्सन ना कहीं ना कहीं आपकी तरफ बढ़ते हैं, आपके बारे में FILINGS इस पर्सन के दिल में है, लव वाली FILINGS है, प्यार करते हैं, प्यार का इजहार भी किया होगा, लेकिन ऐसी कोई तो चीज़ है ना, ये पर्सन को फिर से ऐसे उलझन में डाल देते हैं जहाँ पर वो पीछे हट जाते हैं कि नहीं, कुछ सीरियस आप हो गए उनके साथ तो क्या वो रिश्ता निभा पाएँगे। अगर इस चीज़ के बारे में अगर वो आपको आगे तक उन आपका साथ अगर नहीं निभा सके तो फिर आपकी आपको कितनी परेशानी हो जाएगी। मतलब ये खुद के ऊपर ना उनको भरोसा नहीं है और ना ही प्यार के ऊपर भरोसा, क्योंकि आपने उनको कहा ही होगा कि मैं हर हाल में तुम्हारे साथ रहूँगा या रहूँगी, लेकिन ये पर्सन ना जैसे कि डरते हैं किसी चीज़ को लेकर। हो सकता है ये पर्सन शादीशुदा है, हो सकता है इस पर्सन का पास्ट में ब्रेकअप हो चुका है, हो सकता है कि ये पर्सन डिवोर्स से भी हो सकते हैं, जिनसे आप मोहब्बत करते हैं, जिनसे आप प्यार करते हैं। तो यहाँ पर मुझे वृश्चिक राशि दिखाई दी, उसके बाद जो है वह वर्गो यानी कि कन्या राशि, उसके बाद मुझे यहाँ पर पाइसस मीन राशि, कैंसर कर्क राशि, सैजिटेरियस धनु राशि, एरीस यहाँ पर है मेष राशि और लीवो है सिंह राशि, साथ ही साथ यहाँ पर लिब्रा भी है तुला राशि। ये कुछ राशियाँ मुझे यहाँ पर फील होती हैं। इस पर्सन का नाम मुझे स्ट्रांगली चैनल होता है, विजय हो सकता है या फिर विजया हो सकता है, इनका नाम विक्रम हो सकता है, इनका नाम मुझे जैसे कि वाहिद ऐसा नाम यहाँ पर चैनल हो रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर मुझे संगीता नाम, सुनील नाम, शंकर यहाँ पर नाम आ रहा है मुझे, साजिद यहाँ पर नाम मुझे चैनल हो रहा है, अशर यहाँ पर नाम मुझे चैनल हो रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर मुझे अश्विनी नाम चैनल हो रहा है स्ट्रांगली, अश्वित भी यहाँ पर नाम मुझे चैनल हो रहा है। तो ये कुछ नाम है जो कुछ ना कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर दो दिल जुड़ते हुए मुझे नजर आ रहे हैं, जैसे कि दो दिल फॉर्म हुआ है और एक जगह पर आने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही साथ वहां पर विंग्स भी दिखाई देते हैं। इसका मतलब ना करीबन यहाँ पर आप देख सकते हैं लवर्स कार्ड की एनर्जी है, जहां पर दोनों साथ आना चाहते हैं, बीच में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स है। इतना आसान सफर नहीं है आ, ये आप दोनों की ज़िंदगी का, और कहीं ना कहीं इसमें परेशानियां बहुत हैं। लेकिन आपके पार्टनर चाहते हैं ना कि अब अभी उनको दूर नहीं रहना है आपसे, चाहे वो किसी भी टाइप का रिश्ता हो, वो निभाना चाहते हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। इनके धीरे धीरे कदम आपकी तरफ बढ़ते हुए मुझे फील हो रहा है। और कहीं ना कहीं ऐसा मुझे लगता है घोड़े पर बैठकर आ रहे हैं, ऐसा भी सिंबल यहाँ पर बना है। तो इनकी तरफ से ना अचानक आप देखेंगे बदलाव होगा इनके स्वभाव में, और आप भी सोच में पड़ेंगे कि इतने दिन तो इस पर्सन को मेरी याद नहीं आई और अचानक इस पर्सन को मेरी याद आने लगी। ये पर्सन का ना नाम एस से वी से हो सकता है। आ, साथ ही साथ यहाँ पर मुझे एम लेटर दिखाई देता है, ए लेटर दिखाई देता है, एच लेटर, एफ लेटर मुझे दिखाई देता है, यहाँ पर मुझे सी लेटर दिखाई देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ना स्ट्रांगली बिच्छू का सिंबल बना हुआ है, जो कि स्कॉर्पियो राशि आज यहाँ पर वृश्चिक राशि कुछ ना कुछ कहने की कोशिश कर रहा है। तो ये पर्सन ना रिश्ता नहीं तोड़ना चाहते, दूरियां हैं, और ये पर्सन खुद से ना आपको जैसे कि ये सॉरी नहीं कहेंगे, मिस you नहीं कहेंगे, और खुद से जा, जाकर कभी फ़ोन भी नहीं करेंगे। रिश्ता तो रखना चाहते हैं। और आपके रिश्ते में मुझे ये भी दिखाई देता है यहाँ पर कि ऑन ऑफ सिचुएशन बहुत रहा है, मतलब ये पर्सन अपनी मर्जी से आते हैं, मर्जी से जाते हैं, मर्जी से कॉल करते हैं और मर्जी से बुलाते भी हैं। तो यहाँ पर उनकी मर्जी चलती है, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है, या फिर आपकी मर्जी चलती है, ऐसा भी हो सकता है, वाइस वर्सा। तो यहाँ पर मुझे ना आज पता नहीं क्यों घोड़े का सिंबल दिखाई देता है स्ट्रांगली। ऐसा देखा जाए तो tarot reading में या candle wax में घोड़ा एक शुभ है, सिंबल बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि घोड़े का पिक्चर हम लगाते हैं दीवार के ऊपर तो घोड़ा शुभ माना जाता है, इसलिए तो उसकी तस्वीर लगाई जाती है। तो यहाँ पर मुझे यही कहने की कोशिश कर रही है आज की एनर्जी कि वक्त बदलेगा आप दोनों के बीच, और कहीं ना कहीं ये रिश्ता आगे बढ़ते हुए मुझे नजर आता है।
और ये पर्सन अभी दिल से चाहते हैं ना कि आपके साथ रिश्ता जुड़े, वो मतलब कोशिश तो नहीं कर रहे हैं, आपको ही कोशिश करनी होगी। शायद ये पर्सन ने अगर ब्लॉक किया है तो अनब्लॉक करने की एनर्जी यहाँ पर दिखाई देती है मुझे। और वो भी मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है ना जैसे कि आठ दिन के अंदर हो सकता है कुछ ना कुछ बदलाव आएगा बहुत से लोगों की ज़िंदगी में। आठ दिन के अंदर मुझे यहाँ पर दिखाई देता है या फिर अठारह दिन के अंदर कुछ ना कुछ हो सकता है। यहाँ पर मुझे कुछ नंबर्स भी दिखाई देते हैं, जैसे कि नंबर सिक्स यहाँ पर दिखाई देता है मुझे, नंबर एट, नंबर मुझे यहाँ पर थ्री दिखाई देता है, नंबर टू भी दिखाई देता है। तो एट सिक्स टू थ्री ये नंबर कुछ दिखाई देते हैं यहाँ पर मुझे। साथ ही साथ ऐसा लगता है मुझे ये अगस्त बॉर्न हो सकते हैं, आपका बर्थडे अगस्त में है या फिर आपके पार्टनर का, या फिर नवंबर दिसंबर में हो सकता है, साथ ही साथ मार्च में हो सकता है या फिर जून में हो सकता है। ऐसा यहाँ पर मुझे फील होता है। किसी की बुरी नज़र है। अब यहाँ पर रीडिंग में ऐसा आ रहा है कि किसी की बुरी नज़र आप दोनों के ऊपर है और कहीं ना कहीं बुरी नज़र के वजह से आप दोनों के रिश्ता टूटा है या फिर आप दोनों अलग हुए हैं। बहुत अच्छा सा चल रहा था, ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं थे। इसके पहले भी झगड़े हुए हैं, बहुत बार झगड़े हुए हैं, लेकिन इस बार जो झगड़ा हुआ है ना, बहुत बड़ा झगड़ा मुझे दिखाई देता है, जहाँ पर ये पर्सन आपकी सुनने की कोशिश ही नहीं कर रहे। इनकी एनर्जी मुझे नेगेटिव दिखाई देती है, कुछ ना कुछ बुरी नज़र है, बुरा बुरी बुरा साया है, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। कहीं ना कहीं ये पर्सन फंसे हुए हैं या फिर नेगेटिव एनर्जी इनके ऊपर हावी है। जैसे कि कई बार ऐसा होता है ना कि कोई अपने घर से नज़र उतार कर रास्ते पे फेंक देता है और ऊपर से हम गाड़ी चलाते हैं, कुछ चलाते हैं तो वो पकड़ लेता है। तो ऐसा कुछ हुआ है इस पर्सन के ऊपर। जैसे कि रात को ये ज़्यादा सफ़र करते हैं, रात को बाहर जाते हैं, तो उस वक्त किसी ने नज़र उतार कर फेंकी थी रास्ते पर और उनकी गाड़ी वहाँ पर चली, वो पैदल चले या किसी भी व्हीकल से चले हैं, तो कहीं ना कहीं वो जो नेगेटिव एनर्जी है ना इस पर्सन के ऊपर आई और तब से इस पर्सन का स्वभाव चेंज हुआ है। कहीं ना कहीं मुझे स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशन यहाँ पर आ रही है। हम कहते हैं ना कि बुरी नज़र लगी है, ज़रूरी नहीं है कि किसी की बुरी नज़र आपको लगे, हो सकता है किसी ने नज़र उतार कर फेंकी है, वो लग वो लग चुकी है। तो जैसे कि ये मिलकर आपसे अच्छी तरह से गए थे और दूसरे दिन से अचानक आपको ब्लॉक किया, अचानक आपसे बात करनी कम कर दी है या बात करनी ही बंद की है या फिर आपको अवॉइड करने लगे हैं, तो वो कहीं ना कहीं ना उनके ऊपर से नज़र उतारनी बहुत ज़रूरी है।
और, और अगर आपके ऊपर बुरी नज़र है किसी की, या फिर आप जल्दी जल्दी बीमार हो जाते हो, या फिर अच्छा कपड़े पहनकर अच्छा सच के बाहर जाते हो आप और आपको नज़र लगती है, तो नज़र उतारनी चाहिए। या फिर ब्रेसलेट आपको कौन सा च-, पहनना चाहिए, क्योंकि ब्रेसलेट आपका प्रोटेक्शन ज़रूर करता है। बहुत से लोग मुझे पूछते भी हैं कमेंट करके कि आपने कितने ब्रेसलेट पहने, तो ये मैं पूरा दिन नहीं पहनता हूँ। ये जब मैं रीडिंग करनी होती है ना, तो रीडिंग की एनर्जी मेरे ऊपर ना आए इसलिए प्रोटेक्शन के लिए है, पूरे दिन के लिए नहीं। पूरे दिन के लिए मेरे कुछ गिने चुने हैं जो मेरे, अ, मेरे एनर्जी को पॉजिटिव करते हैं, वही मैं पहनता हूँ। तो आप भी पॉजिटिव रहने के लिए ऐसे ब्रेसलेट पहन सकते हैं, जहाँ पर आपको Personal reading बुक करने के बाद पता चलेगा। तो यहाँ पर मुझे यही फील होता है जैसे कि ना कैंडल भी बहुत फास्ट जलकर ख़त्म हुई है, क्योंकि इतनी बड़ी कैंडल थी ना, लेकिन फिर भी जल्दी जली हुई है। तो ये कहने की कोशिश कर रही है कैंडल कि मूवमेंट बहुत तेज़ है आपके पार्टनर की तरफ से, अ, तेज़ मूवमेंट है कि आपके साथ बात करनी है, आपके साथ कम्युनिकेशन करना है, आपको मिलने को आना है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है, तो ये मिलना चाहते हैं। कहीं ना कहीं थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि इनके ऊपर की नेगेटिव एनर्जी जैसी हटेगी ये आपके बारे में सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। क्योंकि ये पर्सन ना, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है कि आपके बिना खुश नहीं है और हो भी नहीं सकते। तो ये रिश्ता ऐसा जुड़ा है ना कि, अ, जैसे कि आपने सोचे समझे इस रिश्ते में आप गए हैं और रिश्ता जोड़ा है। और जैसे आपको लगता है ना कि नसीब में आपने सोचा होगा कि ये नसीब में मेरे इंसान ये लिखा होगा या लिखी होगी, तभी तो उनसे मैं मिला हूँ या मिली हूँ। तो कहीं ना कहीं मुझे भी यही फील होता है कि आपके डेस्टाइंड पार्टनर हो सकते हैं ये, जहाँ पर, अम, स्ट्रॉन्ग FEELINGS इनकी मुझे महसूस हो रही है आपके लिए, और स्ट्रांगली ये रिश्ता ना जुड़ेगा ज़रूर। आपको विश्वास रखना है। जैसे कि 18 दिन या 8 दिन की एनर्जी आई है तो आपको वो ज़रूर क्लेम करना चाहिए, कुछ ना कुछ हो जाएगा, मैसेज आएगा, या फिर पर्सन आपको ब्लॉक किया है तो अनब्लॉक करेंगे, या फिर आप देखेंगे आपके सोशल मीडिया के ऊपर उनका कुछ कमेंट, या फिर आपको देखा है, आ, आपके सोशल मीडिया के ऊपर, ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर मुझे फील हो रही है। तो धीरे धीरे करके ये पर्सन आपकी तरफ आएंगे, अचानक से नहीं आएंगे, क्योंकि जब तक हील नहीं होता ना, वो नेगेटिव एनर्जी नहीं हट जाती है दोनों के बीच में से, तब तक रिश्ता, अ, जैसे कि धीरे धीरे जुड़ेगा। इतना आसान नहीं होता है कि एनर्जी, उनके एनर्जी के साथ आपकी एनर्जी एक ही दिन में मैच करे, ऐसा नहीं है। आपको कोशिश करनी है, रेमेडी करनी है, फिर होगा।
तो ये मुझे यहाँ पर यही लगता है आपके पार्टनर की ना FEELINGS आज आपके लिए कि वो नहीं छोड़ना चाहते आपका साथ। कहीं ना कहीं वो सोचते हैं ना कि जितने आ, वो कोशिश करते हैं या फिर वो अगर ईगो एटीट्यूड में रहते हैं तो आप उनको क्यों नहीं समझते? अगर उनसे गलती होती है तो उस वक्त आप क्यों नहीं उनको बोलते या क्यों नहीं रोकते? जैसे कि वो कहते हैं ना आपको कि मुझे अभी जाना है, तो आप उनको जाने क्यों देते हैं? आप उनको रोकते क्यों नहीं? हाथ नहीं क्यों पकड़ते उनका? हाथ क्यों छोड़ देते हैं? तो ज़िंदगी के सफ़र में कुछ लोगों का हाथ थाम के रखना बहुत ज़रूरी है। अगर हाथ से निकल गए ना वो इंसान तो फिर वापस पाने के लिए बहुत तड़पना पड़ता है। इससे बेहतर है कि उसी वक्त जो भी मसला है, जो भी प्रॉब्लम है आप दोनों के बीच, उसे उसी वक्त ख़त्म करें और एक अच्छी ज़िंदगी आप शुरू कर सकते हैं। और ऐसे ही करके रिश्ता आगे बढ़ता है। एक दूसरे से सॉरी कह के, एक दूसरे को थैंक यू कहकर आप रिश्ता बढ़ा सकते हैं। उसमें कोई हर्ज नहीं है कि आम, आप सॉरी कहेंगे तो आपकी रिस्पेक्ट कम हो जाएँगी या फिर आपका वेट लॉस हो जाएगा, ऐसा तो कुछ है नहीं। तो अगर ऐसा कुछ होता नहीं है तो अगर उस पर्सन से आप मोहब्बत करते हैं तो सॉरी कहने के लिए पीछे हटना नहीं चाहिए, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। क्योंकि ये पर्सन लौट कर तो आएँगे स्ट्रांगली, मुझे वही फुल फील होता है ना कि लौट कर आना तो चाहते हैं ये पर्सन, और फ्लेम आपकी तरफ है तेजी से, क्योंकि मैंने कहीं से भी कैंडल घुमाने की कोशिश की है ना तो आप देख सकते हैं ना, और आग लगी है, मतलब पैशनेट है वो पर्सन आपको लेकर, आपके बारे में सोच रहे हैं, इस रिश्ते के बारे में सोच रहे हैं। दूरियाँ तो है, दूरियाँ खत्म करना चाहते हैं, आपकी तरफ आगे वो फ्यूचर सोचते हैं, फ्यूचर के बारे में सोच विचार कर रहे हैं। चाहे ना, फ्यूचर का मतलब क्या होता है ना कि आगे जिंदगी में जिंदगी में आपके साथ रहना चाहते हैं। रिश्ता किसी भी टाइप का हो सकता है, सिंगल डिवोर्सी का रिश्ता हो सकता है, दोनों मैरिड हो सकते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो सकता है, या फिर किसी भी टाइप का, दोनों सिंगल भी हो सकते हैं। तो फ्यूचर का मतलब यही होता है ना कि आगे तक वो आपके साथ जाना चाहते हैं, आपको छोड़ना नहीं चाहते। कहीं ना कहीं ना ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है कि आप उनकी कमजोरी हो, जहाँ पर वो गुस्सा करके तो चले जाते हैं आपसे दूर, लेकिन फिर ना आपको भुला नहीं पाते। ये भी मुझे यहाँ पर उनकी एनर्जी में फील होता है कि आपको भुलाना उनके लिए नामुमकिन है, इसलिए वो बार-बार आपको ऑन ऑफ सिचुएशन देते हैं, ब्लॉक अनब्लॉक करते हैं। इसका मतलब यही होता है कि उनके दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा FEELINGS है और कहीं ना कहीं वो FEELINGS ख़त्म नहीं होंगी और इतनी आसानी से तो बिल्कुल नहीं होंगी। तो लगभग कैंडल ख़त्म हो गई है, तो आज के रीडिंग में इतना ही। अगर रीडिंग आपके साथ रेजोनेट किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.